हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम तक में। दोस्तों, अगर आप आईटीआई कर रहे हैं तो आपके लिए जो है यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटीआई में वर्कशॉप Calculation Ans Science का क्वेश्चन पेपर होता है। तो ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है, ये एमपी में हुआ था। आप यहाँ पर देख सकते हैं एमपी ऑनलाइन लिमिटेड की तरफ से 2018 का ये क्वेश्चन पेपर है और इसी हिसाब से जो है आपका भी क्वेश्चन पेपर आएगा। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर वर्कशॉप एंड कैलकुलेशन। इसके बाद हम ड्राइंग का भी क्वेश्चन पेपर देखेंगे। इस पेपर में ड्राइंग का भी पेपर इंक्लूड है, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन पूछा गया है, तीन सौ गुणे बारह सेंटीमीटर स्क्वायर की आयताकार चादर में से दस सेंटीमीटर आय आकार के कितने वर्ग निकाले जा सकते हैं। वर्ग का आकार जो है ए स्क्वायर से निकाला जाता है, तो तीन सौ गुणे बारह कर देंगे, उसके बाद जो है दस से डिवाइड कर देंगे तो छत्तीस सौ ये आ गया यहाँ पर। उसके बाद सेंटीमीटर में दिया गया है तो वन जीरो और जुड़ जाएगा, तो एक जीरो और बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर जब इसको डिवाइड कर देंगे तो कट कर जो है छत्तीस का राइट आंसर आ जाएगा। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्न में से किसमें कार्बन का प्रतिशत सबसे न्यून है, यानी कि किसमें कार्बन की मात्रा जो है सबसे कम पाई जाती है। करेक्ट आंसर है रॉट आयरन में। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष जो है किसका मात्रक होता है, ये पूछा गया है। साइंस का क्वेश्चन है, तो प्रकाश वर्ष वर्ष दूरी का मात्रक होता है। हाई स्कूल लेवल का एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, संख्याएं 35 तथा 25 के वर्गों का अंतर क्या होगा। तो वर्गों का अंतर यानी कि A square minus B square पूछा गया है। तो एक कोष्टक में होता है ए प्लस बी और एक कोष्टक में ए माइनस बी। तो एक कोष्टक में आप 35 और 25 को जोड़ देंगे और एक कोष्टक में 35 और 25 को घटा देंगे, उसके बाद दोनों को गुणा कर देंगे, करेक्ट आंसर आ जाएगा 600 आ जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से कौन एक अलौह मिश्र धातु है, जिसका राइट आंसर है क्रोमियम। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया, एक आयत की लंबाई 10% बढ़ाने तथा चौड़ाई में 20% कमी करने पर इसके क्षेत्रफल में कितने परसेंट की कमी आएगी।
इसको बहुत ही आसानी के साथ सॉल्व करते हैं। माना कि लंबाई दस थी और चौड़ाई भी दस थी, तो टेन इंटू टेन बराबर हंड्रेड परसेंट थी ये, और इसके दस परसेंट अगर इसको बढ़ा दिया गया है तो दस परसेंट बढ़ाने, दस को दस परसेंट बढ़ाएंगे तो ग्यारह आएगा और दस को बीस परसेंट घटाएंगे तो आठ आ जाएगा। तो यानी कि ग्यारह अट्ठा अट्ठे अट्ठासी ये हो गया। तो यहाँ पर सौ से अट्ठासी कितने परसेंट कम है, बारह परसेंट कम है, तो बारह परसेंट जो है इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, यदि एक वर्ग का क्षेत्रफल जो है सैंतालीस सौ इकसठ है वर्ग सेंटीमीटर है तो वर्ग की भुजा निकालो। वर्ग की भुजा क्या होती है, ए स्क्वायर होती है। ए स्क्वायर दिया गया है सैंतालीस इकसठ, ए स्क्वायर का मान सैंतालीस इकसठ दिया गया है, तो सैंतालीस इकसठ किसका वर्गमूल होता है ये ज्ञात कर लीजिए आप, तो उनहत्तर का होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन पूछा गया, अंडर रूट सात सौ उनतीस बटे under root zero point zero nine का मान क्या होगा। तो आप जानते होंगे सात सौ उनतीस किसका वर्गमूल होता है और जीरो पॉइंट नाइन किसका वर्गमूल होता है, तो आप इसको डिवाइड कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। राइट आंसर है नब्बे। अगला क्वेश्चन है, अदिश राशियों में केवल होता है, अदिश राशियों में केवल परिणाम की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड। अगला पूछा गया, घनत्व की का मात्रक क्या है। घनत्व का मात्रक पूछा गया है, केजी बटे मीटर क्यूब होता है इसका मात्रक। अगला क्वेश्चन पूछा गया, निम्न में से कौन सी धातु सबसे आघातवर्धनीय है। कौन सी धातु जो है धातु सबसे ज़्यादा आघातवर्धनीय है। करेक्ट आंसर है सोना। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन पूछा गया, नब्बे डिग्री फ़ारेनहाइट को केल्विन में बदलना था, तो आप इसे जब केल्विन में बदलेंगे तो जी three zero five point zero two two इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, तीन चार नौ का चतुर्थानुपात पूछा गया। तीन चार नौ, यहाँ पर तीन चार, यहाँ पर समानुपात है नाइन और यहाँ पर कर लीजिए, तो इनका इनका मल्टीप्लाई करके इनको डिवाइड कर दिए, चार नौ छत्तीस, छत्तीस को जब तीन से डिवाइड करेंगे तो बारह आ जाएगा। काफ़ी ये भी सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, किसी वस्तु की चाल नहीं हो सकती है। किसी वस्तु की चाल जो है नहीं हो सकती है। अगर आप वह व्यक्ति दाएं या फिर बाएं चलेगा, किसी भी दिशा में चलेगा तो उसकी चाल कुछ ना कुछ होगी, यानी ऋणात्मक उसकी चाल नहीं हो सकती। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी।
अगला क्वेश्चन पूछा गया, सत्तर को दशमलव प्रतिशत में बदल दिए। सत्तर को जो है दशमलव में बदल, दशमलव भिन्न में बदलना है। सत्तर को सत्तर बटे क्या कर सकते हैं, दशम प्रतिशत हटाने के लिए जो है सौ से डिवाइड करेंगे तो जीरो से जीरो कट गया, सात से दस को डिवाइड करेंगे जब जीरो पॉइंट सेवन इसका राइट आंसर आ जाएगी। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन आपके साइंस में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया, एक मिश्र धातु में तांबा एवं टिन का अनुपात जो है क्रमशः साठ अनुपात चालीस है, एक सौ अस्सी के जी के एलॉय में तांबे का भार कितना होगा? तो इसको सॉल्व करेंगे तो एक सौ आठ किलोग्राम आ जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, दूध में पानी की मात्रा मालूम करने के लिए कौन सा यंत्र का उपयोग किया जाता है? दूध में कितना पानी है इसको कैसे पता लगाएंगे? इलेक्ट्रोमीटर के द्वारा पता लगाते हैं। हाइड्रोमीटर जो है घनत्व को मापने के लिए किया जाता है। पायरोमीटर जो है उच्च ताप को मापने के लिए जो है पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। गैल्वेनोमीटर आप कमेंट में ज़रूर बताइए। अगला क्वेश्चन, विस्थापन परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? विस्थापन परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? वेग कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पूछा गया, पच्चीस का चार परसेंट कितना होगा? तो पच्चीस का चार परसेंट निकालेंगे, पच्चीस गुणे चार बटे हंड्रेड कर देंगे तो पच्चीस चौका सौ, चार से चार जब कटेगा तो वन आ जाएगा, यानी पच्चीस का चार परसेंट क्या होता है? वन होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, शून्य डिग्री सेल्सियस पर वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो ध्वनि की चाल जो है वायु में कितनी होती है? तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकंड होती है। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, एक ट्रक का आउटपुट जो है छः सौ पैंसठ सौ जूल है, इसकी क्षमता अठहत्तर परसेंट है। ट्रक के लिए प्रदान की गई उन इनपुट ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सेकंड। अगला क्वेश्चन पूछा गया, किसी वस्तु पर 350 न्यूटन बल लगाने पर वह 25 मीटर विस्थापित हो जाती है, तो कार्य ज्ञात कीजिए। कार्य क्या होता है? कार्य बराबर किसी वस्तु, कार्य बराबर होता है बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन। आपने पढ़ा होगा बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन। तो बल कितना लग रहा है? 350 लग रहा है, और बल की दिशा में विस्थापित कितना हो रहा है? 25 मीटर होता है, हो रहा है। जब इसको गुणा कर देंगे तो राइट आंसर हो जाएगा सत्तासी पचास जूल, इसका राइट आंसर आ जाएगा। ये भी काफ़ी सिंपल है। अगला है, एक्स पावर जीरो का सही मान क्या होता है? जिसका राइट आंसर है एक होता है। अगला है, नब्बे डिग्री बराबर होता है। नब्बे डिग्री को कैसे लिख सकते हैं? पाई का मान कितना होता है? एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी बटे टू कर देंगे तो नब्बे आ जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन।
अगला क्वेश्चन पूछा गया, तीस परसेंट का अर्थ क्या है? तीस परसेंट यानी तीस गुणे परसेंट को बदलने के लिए तीस परसेंट यानी तीस बटे सौ कर देंगे। तीस बटे सौ करेंगे तीन तो तीन बटे दस इसको लिख सकते हैं, तीस बटे सौ को। अब इसके बाद यहाँ पर पच्चीस क्वेश्चन आपका साइंस हो गया। उसके बाद आता है यहाँ पर इंजीनियर ड्रॉ इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है। तो पहला क्वेश्चन है, बीमांकन जो केवल सूचना मात्र के लिए प्रदर्शित की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे जो है सहायक बीमांकन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, नीचे चित्र में दिए गए हैमर किस भाग का नाम का चीख है? तो यहाँ पर ये हैमर दिखाया गया है, तो करेक्ट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन पूछा गया, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, पाँच सौ चौरानवे गुणे आठ सौ इकतालीस मिमी आकार की सीट को विनिर्देशित करते हैं। करेक्ट आंसर है ए वन। अगला क्वेश्चन, एक वर्नियर कैलिपर से क्या मापा जा सकता है? <clears throat> तो वर्नियर कैलिपर से जो है आप सभी को माप सकते हैं, गहराई को भी, वायस व्यास को भी, आंतरिक व्यास को भी। अगला क्वेश्चन है, कार्य विहीन बीमांकन को कौन से प्रतीक से प्रदर्शित किया जाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला पूछा गया, यदि कोई बिंदु पी क्षैतिज तल के ऊपर और ऊर्ध्वाधर तल के सामने हो तो यह बिंदु किस चतुर्थांश में होगा? करेक्ट आंसर है प्रथम चतुर्थांश। अगला पूछा गया, चित्र में प्रदर्शित औजार का नाम आपको बताना था, तो ये वर्नियर कैलिपर का ये चित्र है, यहाँ पर दिखाया गया है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये ऑफिशियल पेपर है फ्रेंड, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अगला क्वेश्चन है, वृत्ति को जब कोई जीवा दो असमान भागों में विभाजित करती है तो प्रत्येक भाग क्या कहलाता है? करेक्ट आंसर है वृत्तखंड कहलाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, किस प्रकार की रेखा की सभी दूसरे प्रकार की रेखाओं के ऊपर प्रधानता होती है? करेक्ट आंसर है दृश्य रेखा। अगला क्वेश्चन पूछा गया, चित्र में प्रदर्शित बहुभुज बनाने की कौन सी विधि दर्शाई गई है? तो यहाँ पर आप चित्र देख सकते हैं, तो ये अर्धवृत्ताकार विधि है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, वृत्त की सबसे लंबी जीवक कौन सी होती है? वृत्त बना दिया, ये इसकी त्रिज्या होगी, अगर आधे पर रहेगी त्रिज्या होगी, ये पूरी हो जाएगी, त्रिज्या की दोगुनी क्या होता है? व्यास होता है। करेक्ट आंसर है व्यास। अगला, एरोहेड की लंबाई उसकी चौड़ाई की कितनी गुना होती है? तो ये तीन गुना होती है। संदर्भ रेखा और उसके लंबवत रेखा के बीच का कोण क्या कहलाता है? समकोण कहलाता है। राइट आंसर सेकंड है। अगला है, चित्र में प्रदर्शित अक्षरांकन का नाम बताइए। तो ये द्विघाती अक्षरांकन है, यहाँ पर आप चित्र देख सकते हैं।
और अगला है त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री से अधिक हो कौन सा कोण कहलाता है? अधिक कोण कहलाता है। और 90 डिग्री से कम हो तो न्यून कोण कहलाता है। समकोण जिसका मान 90 डिग्री हो समकोण कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 16 पूछा गया, क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर तल के सापेक्ष किसी कोण पर खींची गई रेखा को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं आयन आयन आनत या तिर्यक रेखा इसे कहा जाता है। अगला है यांत्रिक उद्योग में इंजीनियरिंग ड्राइंग और डिजाइन के लिए लिए माप की प्राथमिक इकाई क्या होती है? करेक्ट आंसर है मिलीमीटर होती है। अगला है बी प्रकार के अक्षरांकन के लिए छोटे छोटे अक्षरों की ऊंचाई कितनी रखी जाती है? करेक्ट आंसर है एक ड्रॉप्टर सेवन बटे दस एच रखी जाती है। अगला है एक ड्रॉप्टर बनाने में सहायता कौन करता है? करेक्ट आंसर है समांतर और लंबवत रेखाएं इसकी सहायता करती हैं। अगला क्वेश्चन है विभिन्न प्रकार के कोण होते हैं, एक सरल कोण वह कोण है जो होता है, सरल कोण किसे कहते हैं? अस्सी, एक सौ अस्सी डिग्री के जो बराबर होता है। अगला है एक बिंदु का बिंदुपथ जो सदैव अपनी दिशा में बदलती रहती है क्या कहलाती है? तो करेक्ट आंसर है वक्र रेखा कहलाता है। अगला पूछा गया नट बोल्ट किस प्रकार के फास्टनर्स है? तो करेक्ट आंसर है अस्थायी फास्टनर्स। अगला क्वेश्चन है कटिंग टूल के अंतर्गत आने वाले औजार कौन कौन से हैं? तो ये है फाइल। अगला है कौन सी प्र, कौन सी प्रकार की रेखा बीमांकन का एक हिस्सा होती है? करेक्ट आंसर है विस्तार रेखाएं। अगला क्वेश्चन है किस प्रकार के प्रक्षेप में वस्तु की एक और कोर क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर आती है उसे क्या कहते हैं? तिर्यक प्रक्षेप इसे कहा जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो ड्राइंग के यहाँ पर जो है आपको टोटल यहाँ पर 25 क्वेश्चन मिलते हैं और साइंस के भी 25 क्वेश्चन यहाँ पर वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस के भी 25 क्वेश्चन मिले थे। तो फ्रेंड उम्मीद है आपने सारा क्वेश्चन देख लिया होगा। इसी प्रकार आपका भी पेपर आएगा, तो आप इसी तरह तैयारी करिए। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.